सभी भाइयों बहनों के आपके अपने चैनल YCT BOOKS में एक बार फिर से स्वागत है। प्लीज़ जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, उसके बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर देंगे, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच जाए। देखिए मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए HISTORY की 1000 प्लस आप लोगों के एमसीक्यू लेकर आया गया YCT के द्वारा। आगे आप लोगों के लिए पॉलिटी वगैरह की भी हो सके तो बहुत ही जल्द लाया जाएगा। तो मैं बता दूं कि ये MOCK TEST के रूप में है। इसमें जो भी क्वेश्चन होते हैं 25 से 30 क्वेश्चन इसमें लगभग लगभग कवर किए जाते हैं 10 से 15 मिनट के बीच में, तो थोड़ी सी जल्दी होती है। इसमें आप लोगों को देखा जाता है कि आप लोग HISTORY के कितने क्वेश्चन कवर कर लेते हैं जल्दी से जल्दी में, ठीक है। इसमें मैं ये भी बता दूँ कि इसमें जो HISTORY के है एक बेस से लेकर चला जा रहा है, प्राचीन इतिहास से लेकर चला जा रहा है, जिसमें सारे क्वेश्चन को एक बेस वाइज जिस टॉपिक से उठाया जाता है उस टॉपिक से सारे क्वेश्चनों को कवर कर लिया जाता है। इसके बाद एक स्टेप वाइज लेकर सारी, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि 1000 एमसीक्यू क्वेश्चन में सारे HISTORY को पूरी तरह से कवर कर दीजिएगा, स्पेशली उन्हीं क्वेश्चन को इसमें लिया गया है जो कि एग्जाम में पूछे गए हो। तो चलिए मैं देर ना करते हुए आज के सेशन स्टार्ट करता हूँ। पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि कपिल मुनि के द्वारा दार्शनिक प्रणाली है। पूछ रहा है कपिल मुनि के द्वारा दार्शनिक प्रणाली है, पूर्व मीमांसा, सांख्य दर्शन, न्याय दर्शन, उत्तर मीमांसा। देखिए मैं आप लोगों को ज़्यादा समय नहीं दूंगा, मैं 3 से 5 सेकंड का समय दिया करूंगा, आप लोगों को उतने समय में ही क्या होगा बताना पड़ेगा, ठीक है। तो कपिल मुनि के द्वारा दार्शनिक प्रणाली कौन सी है, तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है क्या होने वाला है, सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन जो है कपिल मुनि के द्वारा दार्शनिक प्रणाली है। देखिए मैं एक बात आप लोगों को थोड़ा सा मैं जानकारी यहाँ पे दे दूँ कि देखिए जो SSC के पेपर होते हैं, चाहे UPSSSC जो भी पेपर होता है, UPPP के लिए थोड़े तो ज़्यादा समय मिल जाते हैं, लेकिन SSC का जो समय होता है उसमें आप J.E के अगर पेपर देने की बात करते हैं तो उसमें 200 क्वेश्चन है। तो 200 क्वेश्चन में अगर आप अगर देखें वाकई में तो जो 50 क्वेश्चन जीएस के होते हैं ना, जीके जीएस के होते हैं ना, उसमें जो इंपॉर्टेंट होते हैं ना स्पेशली रूप से वो 15 से 20 क्वेश्चन जो होते हैं, 15 से 20 क्वेश्चन तो ऐसे होते हैं जो आप लोगों को नहीं ही आते हैं, ठीक है, उसको मतलब टफ श्रेणी में रखा जाता है, और बाकी जो 30 क्वेश्चन होते हैं वही आप कर पाते हैं। तो कहने का मतलब है कि 15 से 20 मिनट में ही आपको लगभग लगभग 30 क्वेश्चन, कम से कम 25 क्वेश्चन जो होते हैं कवर करना आप लोगों को हैबिट बनानी पड़ेगी। तो आप लोगों की एक MOCK TEST के रूप में अगर आप HISTORY कहीं से नहीं पढ़े डिस्क्रिप्टिव रूप से पढ़ सकते हैं, भविष्य में हो सके तो YCT आप लोगों के लिए भी डिस्क्रिप्टिव रूप से ला सकती है, लेकिन आप लोगों को यहाँ MOCK TEST के रूप में ही देना है और पूरी तरह से कवर कर लीजिएगा। अदरवाइज अगर आप इसको कवर नहीं कर पाते हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस पर इसको दो चार बार इस वीडियोस को देखिए, जिससे कि आप लोगों की हैबिट बढ़े, ठीक है। और डिस्क्रिप्टिव आप कहीं से और जगह से भी पढ़ सकते हैं, या तो YCT आप लोग बुक भी प्रोवाइड करती है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो चलिए हम सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे। पूछ रहा है प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सोने के आभूषण, तांबे के सिक्के, चांदी के सिक्के, पीतल के सिक्के। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सोने के आभूषण। सोने के आभूषण जो है उन्नीस के रूप में जाने जाते थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे। पूछ रहा है उपनिषद काल की बात कर रहा है, उसके जो राजा थे अश्वपति शासक थे वो किसके शासक थे, कहाँ के? काशी के थे, के के थे, पंचाल के थे, विदेह के थे। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तीन से पाँच सेकंड का समय आप लोगों के पास है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा बताइए जल्दी से। के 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 थे, के के उपनिषद काल के राजा अश्वपति शासक थे, ठीक है। ये देखिए हर जो भी क्वेश्चन इसमें कवर किए गए सारे कहीं ना कहीं पूछे हुए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया, निम्न में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है। पूछ रहा है किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है, यजुर्वेद पे है, सामवेद जो अथर्ववेद है, किसी का नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, सामवेद पर आधारित है, ठीक है, ऋग्वेद का संकलन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ कि उपनिषद पुस्तकें आधारित हैं। पूछ रहा है जो उपनिषद की पुस्तकें हैं किस पे आधारित हैं, धर्म पे आधारित हैं, योग पे आधारित हैं, विधि पे आधारित हैं, दर्शन पे आधारित हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा पांचवे का, तो जो पांचवे का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है, दर्शन पे आधारित है उपनिषद की पुस्तकें। चलिए अगले चलते हैं क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। पूछ रहा है जो आरंभिक वैदिक साहित्य है उसमें सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है, सिंधु नदी है, गंगा नदी है, यमुना नदी है और सरस्वती नदी है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। छठवें का राइट आंसर जो हो जाएगा ए हो जाएगा, सिंधु नदी। सिंधु नदी है जो वैदिक साहित्य के लिए सर्वाधिक वर्णित नदी मानी जाती है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या थी। जो पूछ रहा है जो धर्म राजस्व थे उस समय भू राजस्व की दर क्या हुआ करती थी, एक बटा तीन हुआ करती थी, एक बटा चार हुआ करती थी, एक बटा छः हुआ करती थी, एक बटा आठ हुआ करती थी। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एक बटा छः। भू राजस्व की दर कितनी होती थी धर्मशास्त्रों के समय में, एक बटा छः होती थी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, दस राग युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया। पूछा जा रहा है दस राग युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया, गंगा, ब्रह्मपुत्र, कावेरी, परुष्णी। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आठवें का डी हो जाएगा, परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया था दशराग युद्ध। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि पराश्रेय किसका उपनाम था। पूछा जा रहा है कि पराश्रेय जो था वो किसका उपनाम था, वेद व्यास का था, बादरायण था, ए और बी दोनों का नाम था, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। पराश्रेय जो था किसका उपनाम था, तो पराश्रेय जो वेद व्यास, बादरायण, अर्थात ये ए और बी दोनों इसका राइट आंसर। जो पराशरे ये जो ऋषि थे उनके नाम पर पड़ा था, इनका नाम बादरायण था और वेद व्यास के नाम पर भी इनका नाम वेद व्यास पड़ा था। तो अर्थात इनका तीनों नाम पराशरे, वेद व्यास और बादरायण तीनों एक ही नाम है कहा जाता था। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, जादू टोना डाकनी साकनी का वर्णन कहाँ पे मिलता है। पूछ रहा है किस वेद में मिलता है, अर्थात कहने का मतलब है कि जो जादू टोना वगैरह देखने को मिलता था वो किस वेद में मिलता था, यजुर्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में, ऋग्वेद में। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, अथर्ववेद में। अथर्ववेद में हमें जादू टोना आदि देखने को मिला करता था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, भारत के किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्राची प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? पूछ रहा है किस स्थल की खुदाई से लौह धातु के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं। तक्षशिला से, अंतरजीखेड़ा से, कौशाम्बी से, हस्तिनापुर से। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ग्यारह का राइट आंसर जो हो जाएगा बी हो जाएगा। अंतरजीखेड़ा जो है वहाँ से लौह धातु के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मैं भी कल क्वेश्चन कराया था कि सबसे पहले किस धातु की खोज की गई थी, तो तांबे की खोज की गई थी। ये सब जितने भी क्वेश्चन है किसी न किसी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, तो प्लीज़ सारे क्वेश्चनों को आप लोग कवर किया कीजिए और डेली की डेली वीडियोज़ में कंटिन्यू रहा कीजिए। ये वीडियोज़ लगभग आप लोगों को आठ बजे तक, साढ़े आठ बजे तक प्रोवाइड कर दी जाएगी शाम के समय में, ठीक है। वंश या गोत्र के नाम पर किस मंडल को जानते थे? पूछ रहा है वंश या गोत्र के नाम पर किस मंडल को जानते थे? तीसरा या सातवां मंडल को, दूसरा या सातवां मंडल को, तीसरा या पांचवा मंडल को, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बारह का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। दूसरा और सातवां मंडल को क्या कहते थे? वंश या गोत्र के नाम से जानते थे। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? पूछ रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? जब आप लूसेंट की बुक उठाएंगे ना तो ये पहला चैप्टर भी मिलता है आप लोगों को, और उसमें लिखा होता है पहले दूसरे पन्ने पे ही आप लोगों को ये क्वेश्चन मिल जाएगा। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो। या तो आप देखिएगा ये YCT की बुक जो प्रोवाइड की जा रही है उसमें भी आप देख सकते हैं, उसमें भी आप लोगों को ये क्वेश्चन दिया दिया गया है, पूरी तरह से कवर किया गया, किस किस एग्जाम में पूछे गए हैं, आप लोग वहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक हज़ार अट्ठाईस हो जाएगा। ऋग्वेद में कुल कितने सूक्त हैं? एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, श्री कृष्ण ने स्वयं को सामदेव कहा है। बताइए किसमें कहा है श्री कृष्ण ने स्वयं को सामदेव? महाभारत में, रामायण में, गीता में, इनमें से कोई नहीं। लोग देखते हैं क्या कर देंगे, तुरंत महाभारत मार देंगे, लेकिन ये इसका राइट आंसर नहीं है, ठीक है। रामायण में तो श्री कृष्ण जी थे ही नहीं, तो गीता में ही क्या कहा है, श्री कृष्ण जी के द्वारा सामवेद कहा गया है खुद को। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि आर्य सर्वप्रथम कहाँ बसे थे? पूछ रहा है जो आर्य थे वो सर्वप्रथम कहाँ पे बसे हुए थे? बंगाल में बसे हुए थे, बिहार में बसे हुए थे, पंजाब में बसे हुए थे, गुजरात में बसे हुए थे। तो पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो पंद्रह का राइट आंसर जो हो जाएगा पंजाब में बसे हुए थे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, शक पंचांग का प्रथम मास है। पूछ रहा है जो शक पंचांग है उसका प्रथम मास है, फागुन है, बैसाख है, चैत्र है, आषाढ़ है। जनरली सभी लोगों को नहीं पता होता है, ये लोगों से पूछ देंगे ना अभी आजकल के ज़माने में किसी से भी कि फर जनवरी फरवरी, तो सभी लोग जनवरी फरवरी के रूप में तो बता देते हैं, लेकिन किसी को ये नहीं पता होता है कि चैत्र फागुन चैत्र बैसाख और आषाढ़ क्या होता है, ठीक है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। शक पंचांग की बात कर रहा है तो ये सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, चैत। ये आप लोगों के एक क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट में बताना होगा, ठीक है ना। चैत जो है वो चैत पंचांग है वो कब से मानी जाती है, किस ईस्वी से मानी जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि वेदांग की संख्या कितनी है। वेदांगों की संख्या की बात कर रहा है कितनी है, दस, आठ, छः और चार। तो इसका जो राइट आंसर है क्या हो जाएगा, सत्रह का सी हो जाएगा। वेदांगों की संख्या की बात कर रहा है, ठीक है ना, वेद की बात नहीं कर रहा, वेदांग की बात कर रहा है, छः।
ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उपनिषद की संख्या कितनी है? देखिए जितने भी क्वेश्चन हैं ये कहीं ना कहीं पूछे हुए क्वेश्चन और हर बार ये पूछे जाते हैं किसी ना किसी एग्जाम में, ठीक है, तो ये बार बार आने वाले क्वेश्चन है। उपनिषद की संख्या कितनी है? दो सौ बारह, एक सौ आठ, अंठानवे, एक सौ बीस। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर अट्ठारह का हो जाएगा, बी हो जाएगा, एक सौ आठ है। ठीक है, उपनिषद की संख्या कितनी है? एक सौ आठ है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? अजात शत्रु किसका पुत्र था? पूछ रहा है अजात शत्रु किसका पुत्र था? बिंदुसार, बिंबसार, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? उन्नीस का बी हो जाएगा, बिंबसार। अजात शत्रु किसका पुत्र था? बिंबसार का पुत्र था। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, महात्मा बुद्ध का किसके साथ अच्छे संबंध बताए जाते थे? पूछ रहा है महात्मा बुद्ध बुद्ध का किसके साथ अच्छे संबंध बताए जाते थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बीस का क्या हो जाएगा? बीस का जो राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, बिंबसार। महात्मा बुद्ध के किसके साथ अच्छे संबंध बताए जाते थे? बिंबसार के साथ अच्छे संबंध बताए जाते थे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? अजात शत्रु की हत्या किसने की? अजात शत्रु की जो काल था ये ये आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लोग पढ़ेंगे तो बहुत ही इंटरेस्टेड ही है, ठीक है। तो आप लोगों से पूछा जा रहा है कि अजात शत्रु की हत्या किसके द्वारा की गई थी? तो उदयन के द्वारा की गई थी। अच्छा, उदयन अजात शत्रु ने भी किसी की हत्या की थी, क्योंकि अजात शत्रु का बेटा था ये, इसका पुत्र था, ठीक है। अजात शत्रु का ये पुत्र था उदयन, इसने अपने पिताजी की हत्या करके अपने गद्दी पर बैठा था। और अजात शत्रु भी था, वो किसका पुत्र था? वो बिंबसार का पुत्र था, ठीक है, वो बिंबसार का पुत्र था। इसने क्या किया था अजात शत्रु ने, वो भी अपने पिता की हत्या करके अपने गद्दी पर बैठा था। अच्छा, बात आती है बिंदुसार की, मैं थोड़ा सा बता दूं आप लोगों को, बिंदुसार ये किसका लड़का था, ठीक है। तो बिंदुसार जो लड़का था ये चंद्रगुप्त मौर्य का था, चंद्रगुप्त मौर्य का, चंद्रगुप्त मौर्य का। और बिंदुसार का लड़का कौन था? तो अशोक था। अशोक के बारे में आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को अभी कराया जाएगा, चाहे आप लोगों को डिस्क्रिप्टिव से पढ़े होंगे तो बहुत चीज़ों को आप लोग जानते होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? सिकंदर महान की मृत्यु कितने वर्ष की अवस्था में हो गई थी? पूछ रहा है जो सिकंदर महान की मृत्यु थी वो कितने वर्ष की अवस्था में हो गई थी? बाईस वर्ष, तेईस वर्ष, चौबीस वर्ष और छब्बीस वर्ष। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बाईस का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। ते, तेईस वर्ष की अवस्था में क्या की कर दी गई थी? सिकंदर महान की मृत्यु कर दी गई थी। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि बौद्ध साहित्य में अशोक को कहा गया है। पूछ रहा है जो बौद्ध साहित्य था उसमें अशोक को क्या कहा गया है, आपको बताना है इसका राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर है क्या हो जाएगा? चंड शोक कहा गया है बौद्ध साहित्य में अशोक को। चलिए अगले क्वेश्चन पे, मैं बताया था ना अभी अशोक के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं ये बार बार ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, कईयों बार पूछे गए हैं और हर एग्जाम में, हर तरह के एग्जाम में, SSC से लेके आपको रेलवे से लेके BANK से रेल लेकर जो भी यूपी ट्रिपल एस वगैरह सारे एग्जाम में अशोक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य से कितने ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने सेकुलर निकेटस को हराया था? पूछ रहा है कि सेकुलर निकेटस को चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा कितने ईसा पूर्व में हराया गया था, ये भी क्वेश्चन बनता है। चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा मौर्य वंश की स्थापना किसके किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की गई थी। सेकुलर निकेटस जो था वो किसका सेनापति था, ये आप लोग ये भी याद रख लीजिएगा, ठीक है। आप लोग बताना है आप लोगों को ये भी, ठीक है।
तो इसका कमेंट में आप लोग बताइएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। दो क्वेश्चन आप लोगों को मैं दिया हूँ, सेलर निकेटस किसका के रूप में कार्य करता था, और उस एक जो क्वेश्चन मैंने पीछे पूछा शक संवत का जो था वो कब से माना जाता था, ठीक है, शक पंचांग कब से आया, ये इसका राइट आंसर बताइए चौबीस का। तो चौबीस का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, तीन सौ पाँच ईस्वी पूर्व में हराया था। चलिए अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन दिया हुआ है अशोक के शिलालेख को पढ़ने में पहली सफलता किसको मिली। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है कि अशोक के शिलालेख को पढ़ने में पहली बार सफलता किसको मिली थी, अलेक्जेंडर कनिंघम को, जेम्स प्रिंसेप को, मार्टिन लूथर को, डेविड गुएटा को। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीस का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, जेम्स प्रिंसेप को पहली बार अशोक के शिलालेख को पढ़ने में सफलता मिली थी, ठीक है। तो ये most important current affairs, sorry माफ़ कीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हिस्ट्री के करंट आपके जो क्वेश्चन थे ना, सारे क्वेश्चनों को इसमें क्या किया गया है, कवर किया गया है। मैं बता दूं कि आप लोगों के लिए इसके पहले मैं फर्स्ट पार्ट को अपलोड कर चुका हूं, तो प्लीज़ जो भी तक हमारे फर्स्ट पार्ट को नहीं देखे होंगे जाके देख सकते हैं। मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के MOCK TEST की कई हिस्सों में लेकर आऊँगा, तो आप लोग इसको लगाइए। डिस्क्रिप्टिव आप जहाँ भी पढ़े होंगे या आप BOOKS को भी ले सकते हैं। हमारी सिटी आप लोगों के लिए बहुत प्रकार की BOOKS प्रोवाइड करती है, आप लोगों की हिस्ट्री वगैरह की भी कई तरह की BOOKS प्रोवाइड की हुई है आप लोगों के, तो आप वहाँ से BOOKS को परचेज कीजिए और BOOKS को पढ़िए। उसके बाद यहाँ पर MOCK TEST को लगाइए, जिससे कि आप लोगों के आने वाले पेपर्स में किसी प्रकार का प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े। और मैं यही कहूँगा कि जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और हाँ अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। थैंक यू दोस्तों।